ओम स्री गनेशा नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 अपरेल मंगलवार की रासी फल के बारे में की हाँ दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेथुन राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज मोके प्राप्त हो सकते हैं वैवसाय से संबंदित या फिर बाहर के कमपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बाहर से कामकाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ शिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल पैरणाम प्राप्त होंगे और उच्छ शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्त होगा आपके ग्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गणमानने लोगों द्वारा आपको अवश्य ही आज प्रसंसा प्राप्त होगी कामकाज के छेत्र में भी आज कुछ व्रद्धी करण किया जा सकता है जो आपके लिए अवस्चे ही अच्छा साबित होगा दोस्तो पूरे परिवार में आज सबी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार में आज हर सो उल्लास का माहुल रहेगा इस दोरान आप किसी प्रापर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवते आज आप कोई प्रापर्टी भी खरीज सकते हैं दोस्तो धन्यधान अचल संपत्ती प्राप्ती के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है जै दोस्तो आज के दिन का समय आपके लिए मौज मस्ती और आनंद से भरा हुआ रहेगा तो कि आप जिंदिकी पूरी तरह से जिएंगे जा दोस्तो आपका मनोबल और पूरी तरह से आपका अपने काम के प्रती पूर्ण रूप से समानपन भाव आपके लिए आज नई उपलब्दियां प्रदान करेगा जा दोस्तो आपकी थोड़ी सी भी महनत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा जया दोस्तो इसलिए आज आप समय का सद्यों प्योग करें कोई कि आज आपको अच्छा लाब राप्त हो सकता है जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो परिवार का माहूल आज खराब होने की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्तितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परस्पर संबंद होना बहुत जरूरी होता है आप सासी तता पराकरमे व्यक्ति होने के साथ साथ एक जिम्मेदार व्यक्ति भी हैं इसलिए आप अपने घर परिवार के प्रती अच्छी भावनाई रखते हुए एक दूसरे को जोड़ने का प्रियास करें जा दोस्तो साती साथ आपको अपने कार इस्थल को लेकर भी आज कुछ ऐस संतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी मेहनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बदा हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तो साती सात गलत लोगों के संपर्क में तथा गलत संगती से दूर रहने का आज आप प्रियास करें अन्यता किसी तरह की आर्थिक समस्याओं का आज आपको सामना करना पड़ सकता है मानसिक असांति के साथ साथ कार्रे व्यवसाय में भी आज व्यवधान उत्पन हो सकता है मन में घवराहट धता परिस्थानियों से कार्रे योजनाओं में बादाएं उत्पन हो सकती है अथे सावदानी रखना आपके लिए अनिवार रहे दोस्तो साथिसाथ आपका शक्की स्वयभाब आपके लिए आज कुछ परिसानिया उत्पन कर सकता है बच्चों पर जादा अनुशाशन रखना उनके लिए परिसानिया खड़ी कर सकता है इसलिए अपने स्वयभाब में आज आप थोड़ा लचीला पनलाएं पिता का सम्मान करें कुछ मतबेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथ साथ आज आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें अगर आप सभी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है दोस्तों आज अचानक यात्राओं के कारण आ आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें मत बेहदों की एक लंबी श्रंखला के पनपने के करण आपको समंजस बैठाने में मुश्किल आज आ सकती है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं अज दोस्तों प्रेम के मामलों के लिए आज का समय बहुती अति उत्तम रहेगा जा दोस्तों विवादों से आप दूर रहें किसी के कहने पर कोई कार्रे आप ना करें आपको अपने आप पर भरोसा रखना होगा अथे अपने आप पर भरोसा रखते हुए अपने प्रेमी प्र आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवेशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने ज़्यादा जाहिर ना करें आपकी गुप्त योजनाओं आपके काम में ज़्यादा फायदे देंगी ज्यां दोस्तो इस समय कहीं से आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फायदा होगा जह दोस्तो वेवसाइक छित्र में धनलाव की आज इस्तिती रहेगी कारों आज आपके लिए सभी आसानी से सफल होंगे कारोबार विश्टार की आज आप योजनाए बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आपको पेसे के लेने देन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश्चे ही लाबदाइक सिद्ध होगा साथी साथ नोकरी पेसा वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है नोकरी से संबन्दित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्चे ही प्रात हो सकती है जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त समरद बना हुआ रहेगा स्वास्त पर आज आपको अधिक जोर देने की जरुत है आपको अपने क्रोध पर आज नियंतर रखना होगा साथिसाथ दोस्तो अपने खानपान पर भी आज आप अधिक ध्यान दे क्योंकि आज आपको पेट से सम्बंदित कुछ समस्य उत्पन हो सकती है थोड़ा साथिसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इश्रान आदिशे निरवत्र होने के बाद भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाएं और भगवान बजरंग बली जी को आप गुड़ और चने का प्रशाद अवश्य चड़ाएं और साती सात वहीं बैटकर हनमान चालिसा का भी एक बार पाठ आप बहुती सच्य मन से बहुती स्रदभाव से अवश्य करें और अपनी मनों काम नए मांगें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल नहीं है समस्त परिशानियों का अंत करेंगे और आपको जल्दी ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रें बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान बजरंग बली का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्च दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद